हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे वेब एप्लीकेशन का सेशन टू नेटवर्किंग फंडामेंटल। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें आज हम लोग पढ़ेंगे तीन टॉपिक के बारे में। पहला है नेटवर्क आर्किटेक्चर, दूसरा है टाइप्स ऑफ नेटवर्क, तीसरा सम इम्पोर्टेंट टर्म। तो सबसे पहले आता है नेटवर्क आर्किटेक्चर में। तो नेटवर्क आर्किटेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे क्लाइंट सर्वर, दूसरा पीयर टू पीयर, और टाइप्स ऑफ नेटवर्क में लैन और वैन, और सम इम्पोर्टेंट टर्म में इंटरनेट, और दूसरा वर्ल्ड वाइड वेब। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो पहला है हमारा क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर। जैसे कि आप देख सकते हैं क्लाइंट सर्वर। तो क्लाइंट क्या हो गया, एक कंप्यूटर जो कि रिक्वेस्ट भेजता है सर्वर को। सर्वर भी एक तरह का कंप्यूटर होता है, मगर वो पावरफुल कंप्यूटर होता है। जैसे कि हम लोग अभी यूट्यूब पर यूट्यूब चला रहे हैं, तो यूट्यूब से हम लोग क्लिक किए तो हम लोग क्या हो गया, क्लाइंट, क्योंकि हम लोग रिक्वेस्ट किए। तो वो यूट्यूब के सर्वर से हमको वो क्या आएगा, रिस्पॉन्स आएगा, तो वो क्या हो गया, यूट्यूब सर्वर। इसी तरह का एक नेटवर्क बेस जिसमें क्लाइंट और सर्वर का दोनों का आर्किटेक्चर होता है, उसको क्या कहते हैं, क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर। तो जो भी हम लोग इंटरनेट सर्व करते हैं, जो हम लोग करते हैं यूजर से, तो हम लोग हम लोग एक क्लाइंट हो गए और एक हर चीज़ का एक सर्वर होता है जो कि मेन कंप्यूटर होता है, तो वो क्या हो गया, वो एक सर्वर हो गया। और इसी बेस, इसी आर्किटेक्चर को हम लोग क्या करते हैं, क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर। हम लोग जो रिक्वेस्ट भेजते हैं तो वो क्या हो गया, क्लाइंट, और वहाँ से जो एक मेन कंप्यूटर से जो रिस्पॉन्स आता है वो क्या हो गया, सर्वर। तो सर्वर भी एक तरह का क्या हो गया, मेन कंप्यूटर हो गया, जैसा कि आप डायग्राम में देख सकते हैं। इस डायग्राम में आप देख सकते हैं क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर का बहुत सारे कंप्यूटर एक मेन सर्वर से जुड़ा हुआ है। ये भी क्या है, एक क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर ही है। यहाँ पर देख रहे हैं बहुत सारे कंप्यूटर जुड़ा हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है पीयर टू पीयर नेटवर्क, जिसको हम लोग पी टू पी नेटवर्क भी करते हैं। इसमें आप देख रहे हैं बहुत सारे कंप्यूटर एक दूसरे से कनेक्ट है। इसमें क्या होता है कि हर एक कंप्यूटर एक दूसरे से क्या होता है, कनेक्टेड होता है। और इसमें क्या होता है, हर एक कंप्यूटर क्लाइंट भी है और एक तरह का सर्वर भी है। तो हम लोग एक दूसरे कंप्यूटर का जो रिसोर्सेज को हम लोग एक्सेस कर सकते हैं वो पीयर टू पीयर नेटवर्क में। इसमें कोई मेन सर्वर नहीं होता है। हर एक इंडिविजुअल कंप्यूटर एक क्या करता है, एक क्लाइंट की तरह भी काम कर सकता है और सर्वर की तरह भी काम कर सकता है। ये सब मेनली जो है लोकल ऑफिस हो गया, अपने प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन में यूज करते हैं, जिसमें एक बिल्डिंग में सारे कंप्यूटर को कनेक्ट कर दिया गया पीयर टू पीयर नेटवर्क में, और एक दूसरे का कंप्यूटर को रिसोर्सेज को क्या कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं इसके थ्रू। तो ये हो गया पीयर टू पीयर। तो पीयर टू पीयर नेटवर्क में कोई एक मेन सर्वर नहीं होता है, हर एक कंप्यूटर एक क्लाइंट की तरह भी काम करता है और सर्वर की तरह भी काम करता है, और सबको एक दूसरे से क्या होता है, कनेक्टेड होता है। तो इस तरह के आर्किटेक्चर को हम लोग क्या कहते हैं, peer to peer network architecture और पी टू पी नेटवर्क भी कहते हैं। ओके फाइन।
तो हम लोग ने पढ़ा नेट, नेटवर्क आर्किटेक्चर के बारे में, क्लाइंट सर्वर और पीयर टू पीयर नेटवर्क। अब बात करते हैं टाइप्स ऑफ नेटवर्क में। पहला क्या है? लैन। जैसा कि हम लोग पहले भी नाइन्थ क्लास में पढ़ चुके हैं, लैन क्या होता है? लोकल एरिया नेटवर्क। एक लोकल ज्योग्राफिकल एरिया में अगर नेटवर्किंग करना है तो उसके लिए क्या होता है? लैन यूज होता है। जैसे कि एक ऑफिस हो गया, बिल्डिंग हो गया, वो क्या हो गया? लोकल एरिया नेटवर्क। नेक्स्ट हो गया वैन, वाइड एरिया नेटवर्क। Wide area में हो गया जैसे कि एक इंटरनेट क्या हो गया? वाइड एरिया नेटवर्क। और भी बहुत सारे नेटवर्क होते हैं, पैन हो गया, मैन हो गया। मगर हमारे बुक में यही दो नेटवर्क दिया हुआ है, आप देख लीजिएगा, लैन और वैन। तो लोकल एरिया नेटवर्क और दूसरा क्या हो गया? वाइड एरिया नेटवर्क। तो बात करें सम इंपॉर्टेंट टर्म्स का, तो यहाँ पर पहला क्या है? इंटरनेट। इंटरनेट क्या है? It is a network of network, पता ही होगा इंटरनेट। नेटवर्क ऑफ नेटवर्क को हम लोग क्या करते हैं? Internet. It is a global connected network is known as क्या है? इंटरनेट। तो हम लोग इंटरनेट के बारे में जानते भी हैं। तो इट इज ए नेटवर्क, बहुत सारे नेटवर्क एक दूसरे से कनेक्टेड है तो उसको हम लोग क्या करते हैं? इंटरनेट करते हैं। अब बात करें वर्ल्ड वाइड वेब के बारे में, डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, तो it is system of interlinked hypertext document and can be accessed via, via internet through web browser. कहने का मतलब क्या है, जैसे कि कोई भी एक, कोई भी चीज़ हम लोग एक वेबसाइट बना हुआ है तो वेबसाइट में क्या होता है, बहुत सारे एक क्या होता है, वेब पेजेस होते हैं जो कि एक दूसरे से क्या होते हैं, इंटरलिंक्ड होते हैं, हाइपर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट होते हैं, इसमें टेक्स्ट, वीडियो, इमेज, ग्राफिक्स सब होता है, और एक दूसरे से वो क्या होते हैं, कनेक्टेड होते हैं। और इस वेब पेज को एक्सेस करने के लिए इंटरनेट के थ्रू, इंटरनेट से तो हम लोग क्या करते हैं, वेब ब्राउजर में क्या लिखते हैं, डब्ल्यू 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 डॉट। तो इस वेब पेज को एक्सेस करने के लिए हम लोग क्या लिखते हैं, W W dot, W W W dot करके लिखते हैं। तो हम लोग उस वेबसाइट के वेब पेज को क्या कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। तो वर्ल्ड वाइड वेब को क्या कहेंगे, it, it is system of interlinked hypertext, hypertext network can and can be accessed via, किसके थ्रू हम लोग करते हैं एक्सेस, इंटरनेट के थ्रू, थ्रू वेब ब्राउजर। तो ये हमारा क्या हो गया, डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू। ये सब कॉमन टर्म है, पहले से भी आप लोग को पता होगा इंटरनेट क्या है, डब्ल्यू डब्ल्यू क्या है। तो ये था हमारा आज का session networking fundamental, networking, network architecture का, network architecture, types of network और सम इंपॉर्टेंट टर्म्स। अब देखिए क्या होता है कि हम लोग तो जानते तो सब है इंटरनेट, हाँ आपके बाद इंटरनेट में आप इससे भी लिख दिएगा, मगर एक क्या होता है, एक सटीक डेफिनेशन लिखना होता है एग्जाम में। जैसे आएगा internet, what is internet, what is world wide web, हम लोग जानते हैं, मतलब हम लोग उसके बारे में फीचर्स लिखते हो गए, तो एग्जैक्ट डेफिनेशन हमको लिखना है। और इस एग्जैक्ट डेफिनेशन के लिए आप बुक के नोट्स में आपको क्या करना है, नोट्स बनाना है, जैसे कि मैं अभी दिखाऊंगा थोड़ी देर में, ठीक है। देखिए तो आपको आज के नोट्स कॉपी में क्या लिखना है, पहले तो देना है सेशन टू नेटवर्किंग फंडामेंटल, आप देख रहे हैं, तो उसमें क्या लिखें, टॉपिक डालेंगे नेटवर्क आर्किटेक्चर। उसमें पहला देखिए peer to peer net architecture, तो इसका दो ही लाइन दिया हुआ है, छोटा सा, वो छोटा सा याद लिख लेंगे और लर्न कर लेंगे। दूसरा दिया हुआ है क्लाइंट सर्वर आर्किटेक्चर, इसका भी तीन लाइन दिया है, तीनों लाइन लिख लेंगे। नेक्स्ट आया आपको इसमें लिखना है फिर types of network. Types of network में देख रहे हैं जैसा कि मैंने बोला था दो, दो ही दिया हुआ है, local area network, wide area में। लोकल एरिया नेटवर्क का भी तीन लाइन दिया हुआ है, तीन लाइन लिख लेंगे। वाइड एरिया नेटवर्क पर दिया हुआ है, तीन वाइड लिख लेंगे, क्योंकि क्या होगा ना, लिखने से आपको पता चल जाएगा कि क्या लिखना है, एग्जैक्ट, एग्जैक्ट डेफिनेशन आपको याद हो जाएगा। तो अभी क्या होता है, हम लोग जानते हैं मगर लिख नहीं पाते हैं, तो लिख लीजिएगा तो इसको थोड़ा लर्न कर लीजिएगा तो एग्जाम लिखने में आसानी होगा। इंटरनेट है, इंटरनेट का पूरा बड़ा नहीं लिखना है, पहला पेज, पहला ऊपर वाला पॉइंट पैराग्राफ लिख देना है नेटवर्क तक, गवर्नमेंट नेटवर्क तक, दस से स्टार्ट करके। World wide web, world wide web का हाइपर लिंक तक लिख लीजिएगा, डब्लू से world wide web hyper link तक लिख लीजिएगा पूरा, क्योंकि देखिए वर्ल्ड वाइड वेब हम लोग जानते हैं, मगर इसका एक सटीक डेफिनेशन हम लोग को जानना जरूरी है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर डब्ल्यू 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 को हम लोग डब्ल्यू थ्री भी जानते हैं, तो ये पूरा लिख लीजिएगा, system of interlink hyper text document accessed via the internet, जैसे मैंने बताया था। With a web browser one can view web pages through that content text, image, video and other multimedia and navigate between them via hyperlink. तो अगर इतना अगर हम पूरा डेफिनेशन लिख देते हैं तो एग्जामिनर आपका एक मार्क्स भी नहीं काट पाएगा, चाह के भी नहीं काट पाएगा। तो हम लोग जानते तो सब है मगर लिख नहीं पाते, तो ये लिख के अगर याद कर लीजिएगा तो बेटर रहेगा। तो आप लोग का आज का यही रहेगा आपका notes, notes copy, question answer copy में आपको यही लिखना है। नेटवर्क आर्किटेक्चर से पीयर टू पीयर आर्किटेक्चर के बारे में, दूसरा client server architecture, types of network में दो, और इंपॉर्टेंट टर्म्स में इंटरनेट और वर्ल्ड वाइड वेब। बस इसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट क्लास में हम लोग आगे बत-, आगे पढ़ेंगे। Till then thank you.